नमस्कारम सत्कुरू क्या ध्याननिंग की उर्जाओं को कहीं से भी घ्रेंड करना संबभ है? क्या मैं घर से ध्याननिंग की उर्जाओं को उपलब्द हो सकती हूँ? आपको ये समझना होगा दो तरह की प्रतिमाएं होती हैं या दो तरह की प्रांट प्रतिष्ठाएं होती हैं. एक है बस स्पंदन, आप इस बर्तन को भी स्पंदित कर सकते हैं, पर आप कहीं और से इस बर्तन तक नहीं पहुँच सकते, क्योंकि ये बस स्पंदित हो रहा है, बिना किसी इरादे के कि क्या करना है, इसमें कोई मन्षा या बुद्धिमत्ता नहीं है, पर प्रांट पतिष्ठाएं, जो देवी जैसी जटिल होती है, या ध्यान लिंग, जो और भी ज्यादा है, वो भौतिक जगा की सीमाओं में नहीं होती हैं. आप जहां भी हैं, अगर आपके द्वार खुले हैं, कर रहे थे, कैरिबियाई द्वीपों से एक महिला थी, जो कई तरह के कामों में शामिल थी, कुछ खास तरह के काम, वो एक कागज में अपनी पेंसिल से कुछ करती रही, आप जानते हैं, हमें नोट्स लिखने वाले लोगों से थोड़ी दिक्कत होती है, तो मैंने कहा, नहीं आपको नोट्स नहीं लिखना है, बस मेरे साथ रहिए, तो वो मुझे देखती रही, कागज में नहीं, बस मुझे, और पेंसिल से उस पर कुछ करती गई, फिर तीन घंटे का सेशन खत्म होने के बाद, वो बोली, मुझे नहीं पताई ये क्या है, ये चीज, ये रूप मेरे द्वारा बन गया, मुझे नहीं पताई ये कैसे हुआ, मैं तो बस आपको देखकर, अपना स्केच बनानी की कोशिश कर रही थी, पर मैंने ये बना दिया, ये ध्यान लिंक का, एक सटी का अनुपात था, उसने हूँ बहू ध्यान लिंक का चित्र बना दिया, इस तरह की, उसने अपनी पेंसिल से, पूरा पेज स्क्राच कर दिया, और जिस जगा स्क्राच नहीं हुआ था, वो एकदम ध्यान लिंक का रूप था, एकदम वही अनुपात, पर वो मेरी पिक्चर बनाने की कोशिश कर रही थी, तो मैं आपको बता रहा हूँ, कि प्राण प्रत्रिष्ठित रूप उनके भौतिक स्थान तक सीमित नहीं होते, चूंकि ध्यान लिंग कोई भौतिक रूप नहीं है, बलकि ये एक उर्जा रूप है, जो स्थान और समय से परे है, तो अगर कोई इच्छुक है, तो आप कहीं भी हों, ये आपको उपलब्ध है, पर फिर भी आप में से बहुतों को, ये बहुत कालपनिक लग सकता है, तो मैं कहूंगा कि ये अच्छा होगा, कि आपने कम से कम एक दर्शन किया हो, अगर आपने ध्यान लिंग को देखा है, अगर आप वहां बैठे हैं, तो वैसे भी ध्यान लिंग के माध्यम से, आपके भीतर आध्यात्मिक बीज बोया जा चुका है, और अगर आप अपने लिए बस एक समय फिक्स कर लें, अच्छा होगा कि सुभा या शाम में, और बस शान्थ होकर बैठ जाएं, तो ध्यान लिंग की उर्जा आपको आपके भीतर से जरूर आगोश में ले लेगी, और अगर आपको सपोर्ट के लिए कुछ देखने को चाहिए, तो आप एक फोटो या यंत्र ले सकते हैं, जो आपको जरूरी सपोर्ट देगा, पर ये सारे सपोर्ट बस इसलिए हैं क्योंकि व्यक्ति मनोबै ग्यानिक रूप से विचलित है, नहीं तो इन में से किसी की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसकी उपस्थिती में जो आध्यात्मिक बीज बोया गया है, वो वैसे भी इसे सुनिश्चित करेगा, पर अगर आपको कुछ दिखने वाला सपोर्ट चाहिए, तो जरूर आप ले सकते हैं, या फिर मंत्र या कोई सीडी या कुछ ऐसा चला सकते हैं, जो आपको इसमें सहयक ध्वनी का सपोर्ट भी देगा, पर वास्तव में, अगर आप घर में इसके लिए एक जगा रखें, और बश्शान्त होकर बैट जाएं, और अगर आप उस थान पर जा चुके हैं, तो आपको अपने भीतर ये महसूस होना चाहिए, अगर आप उस थान पर नहीं भी गए हैं, तो भी ये संभव है, पर उसके लिए आपको ग्रहनशीलता के खास तर पर होना होगा, जो शायद हर किसी के लिए संभव ना हो.